Hello and welcome to my channel Learn English with ArfanNaik. आज के हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Quality. Quality जो है लिखा है John Galsworthy ने। ये लेसन जो है JK Bose 11th class English का फोर्थ लेसन है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में। चलिए पहले इंट्रोडक्शन डिस्कस करते हैं। John Galsworthy कौन था, ठीक है, John Galsworthy के बारे में थोड़ा जानेंगे। John Galsworthy एक ड्रामेटिस्ट था। क्या था? ड्रामेटिस्ट, ड्रामा लिखता था, प्ले लिखता था, ठीक है। और ये जो है एक प्रोफेशनली में एक बैरिस्टर था, ठीक है। पहला बोला मैंने ड्रामेटिस्ट था, दूसरा बोला मैंने क्या था, एक बैरिस्टर था ये, ठीक है। और ये जाना जाता था, मतलब ये लिखता था किसके हमदर्दी, मतलब पोर के साथ हमदर्दी दिखाते थे, दिखाता था अपने प्लेज में, अपने राइटिंग में क्या दिखाता था, जो गरीब हैं उनके साथ हमदर्दी, sympathetic, he was sympathetic to the poor, ठीक है। और इस एक बात और याद रखना इसके बारे में, John Galsworthy जो थे, इन ये किस पे लिखते थे, जो लोग साइकोलॉजिकल मेंटल प्रॉब्लम में थे उनके बारे में लिखते थे। जो साइकोलॉजिकल जो प्रॉब्लम में थे, सोशल फोर्सेस जो मतलब उनको प्रॉब्लम में डालते थे, उनके बारे में लिखते थे। और इनको जो है नोबेल प्राइज़ भी मिला 1933 में, 1933 में, ठीक है। ये तीन चार पॉइंट्स याद रखना, अगर नहीं याद रहेंगे तो ज़रूरी नहीं है। आपको जो है लेसन पे फोकस करना है, इस स्टोरी पे फोकस करना है और टेक्स्ट को लाइन टू लाइन पढ़ना है ताकि आपको जो है अच्छी तरह समझ आ जाए और एग्जाम में भी अच्छी तरह परफॉर्म कर पाओ। चलिए हम डिस्कस करते हैं इस टेक्स्ट को, इस स्टोरी। पहले हम स्टोरी पढ़ेंगे। Quality जो है ये एक, ये लिया गया है किससे, ये the Inn of Tranquillity. The Inn of Tranquillity जो है एक, the Inn of Tranquillity जो है एक बुक है। इसका पूरा नाम है the Inn of Tranquillity Studies and Essays. इसका पूरा बुक, इस पूरे बुक का नाम है। और इसमें जो है ये पब्लिश हुआ था the Quality, मतलब ये Quality लेसन जो है, ये स्टोरी जो है इसमें पब्लिश हुआ था, इस बुक में, ये पूरी बुक है इसमें पब्लिश हुआ था। यहाँ तक क्लियर? अगर ये कहीं शॉर्ट आंसर में आए आपको या ऑब्जेक्टिव टाइप में आए, आपको याद रखना है Quality किस में पब्लिश हुआ था, the Inn of Tranquillity Studies and Essays. यहाँ तक क्लियर? अब हम डिस्कस करते हैं स्टोरी। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टोरी जो है ये दो ब्रदर्स की स्टोरी है, दो गैसलर ब्रदर्स की स्टोरी है जिनकी शॉप लंदन में है और उनकी शॉप जो है शू मेकिंग शॉप है, बूट्स बनाने की शॉप है और वो बूट्स बनाते हैं। तो उनको जो है क्या करते हैं, वो एडवर्टाइज नहीं करते हैं, वो सिर्फ अपने आर्ट पे फोकस करते हैं, सिर्फ अपने काम पे फोकस करते हैं और एडवर्टाइजमेंट नहीं करते हैं। तो इस बाकी जो दुकानें हैं वो क्या करते हैं, एडवर्टाइजमेंट करते हैं, बाकी मॉल्स जो करते हैं एडवर्टाइजमेंट करते हैं, मशहूरी करते हैं अपनी शॉप की, तो उनका, उनकी शॉप ज़्यादा चलती है और गैसलर ब्रदर की शॉप कम चलती है। तो बाद में उनको कैसे सफ़र करना पड़ता है, कैसे मतलब उनको वो मुश्किलातें झेलनी पड़ती है, उनकी जो है शॉप जो कैसे गिर जाती है, कैसे उनकी जो है मतलब उनका बिजनेस गिर जाता है, ये सब इस स्टोरी में दिया गया है। ठीक है, और यहाँ पे नरेटर जो है, नरेटर बोलता है उनके बारे में, उन गेस्लर ब्रदर के बारे में क्या क्या प्रॉब्लम उन गेस्लर ब्रदर्स को फेस करने पड़ती है। ठीक है, ये नरेटर जो है ये खुद उसे शूज़ लेता है, किससे उसे शूज़ लेता है, गेस्लर ब्रदर, गेस्लर से। तो उस गेस्लर से जब शूज़ लेता है तो उसको उसके बारे में पूरा पता है और इस करेक्टर, गेस्लर के करेक्टर को अच्छी तरह डिपिक्ट किया गया है इस स्टोरी में। चलिए हम अब टेक्स्ट स्टार्ट करते हैं और जिसको पढ़ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। I knew him from the days of my extreme youth because he made my father's boots, inhabiting with his elder brother two little shops let into one in a small by street now no more, but then most fashionably placed in the West End. तो यहाँ पे नरेटर बोलता है, जो इस स्टोरी को नरेट करता है, जो इस स्टोरी को बोलता है, वो बोलता है कि मैं उसको जानता था। उसको किसको? गेस्लर को। मैं गेस्लर को जानता था बड़े यूथ से, मतलब बड़े पहले से जानता था, जब मैं छोटा था, जब मैं बच्चा था, जब मैं जवान था, तब मैं जा, तब से मैं जानता था। क्योंकि वो गेस्लर क्या करता था, वो मेरे बाप के शूज़ बनाता था। और वो कहाँ रहता था, वो अपने बड़े भाई के साथ रहता था शॉप में, और दो शॉप्स थी और एक एक शॉप में वो रहते थे। वो शॉप कहाँ पे थी, वो एक स्मॉल स्ट्रीट में थी और अब वो जो है शॉप नहीं रही है। और वो कहाँ पे शॉप थी, वेस्ट एंड में थी। मतलब वेस्ट एंड मतलब उस जगह की, जो जिस जगह की बात कर रहा है उसके वेस्ट साइड में वो शॉप लोकेट थी। कौन बोलता है, नरेटर बोलता है, किसके बारे में, गेस्लर के बारे में। यहाँ तक क्लियर, पैरा पैराग्राफ क्लियर। ये नरेटर बोलता है किसके बारे में, गेस्लर के बारे में, मैं कि मैं उसको बचपन से जानता था। ठीक है, नेक्स्ट पैराग्राफ में, नेक्स्ट पैराग्राफ में ये दिया है कि that tenement had a certain quiet distinction. There was no sign upon its face that he made for any royal family, merely his own German name of Gessler Brothers, and in the window a few pairs of boots. तो बोलता है यहाँ पे नरेटर कि जिस टेनेमेंट में वो रहते थे, टेनेमेंट मतलब बिल्डिंग, जो रेंट के लिए बिल्डिंग, उनने वो शॉप जो है रेंट, रेंट पे ली थी ना, उसको बोलते हैं टेनेमेंट। टेनेमेंट किसको बोलते हैं, जो बिल्डिंग हम रेंट के लिए बनाते हैं, किसी को रेंट पे देने के लिए जो है, किराए पे देने के लिए जो बिल्डिंग बनाते हैं उसको बोलते हैं टेनेमेंट। बोलता है वो जिस टेनेमेंट में उनकी शॉप थी वो टोटल अलग थी, डिस्टिंक्शन मतलब अलग ही थी वो, और उस पे जो है वहाँ पे कोई मतलब ऐसा नहीं लिखा था उस टेनेमेंट पे, उस शॉप पे कुछ नहीं लिखा था कि ये रॉयल फैमिली के लिए बनाते हैं। रॉयल फैमिली क्या होती है, रॉयल फैमिली मतलब बड़ी फैमिली, मतलब पैसे वाली फैमिली। ऐसा उस पर कुछ नहीं लिखा था कि वो जो है रॉयल फैमिली के लिए बनाते हैं, शूज़ बनाते हैं। मगर उस शॉप के विंडो पे क्या था, कुछ शूज़ के जोड़े वहाँ पे थे। Clear? I remember that it always troubled me to account for those unwearing boots in the window, for he made only what was ordered, reaching nothing down, and it seemed so inconvincible that what he made could ha- ever have failed to fit. तो यहाँ पे जो है नरेटर बोलता है कि मैं याद कर, मुझे अभी भी याद है, ठीक है, बोलता है मुझे अभी भी याद है कि मुझे हमेशा ये प्रॉब्लम टेंशन होती थी उनको जानने में, जो शूज़ उसने रखे थे विंडो पे उनको जानने में मुझे प्रॉब्लम होती थी, टेंशन होती थी ये कहाँ से लाए उसने, मगर बाद में मुझे पता चला ये वही शूज़ थे वहाँ पे जो किसी ने ऑर्डर किए थे। मतलब वो गैसलर जो है वही शूज़ बनाते थे, वही शूज़ बनाते थे गैसलर ब्रदर्स, जो उनको, जिसका उनको ऑर्डर हो, मतलब कोई उनको ऑर्डर करता कि ये ऐसे शूज़ बनाना और उसको उधर छोड़ता तो वो उनको डेट देते, इस डेट को आपको शूज़ बनेगा, तो उस दिन वो आता और वो शूज़ लेता। वही शूज़ बनाते थे, थे वो गैसलर ब्रदर्स जिन जो मतलब ऑर्डर्ड थे, ठीक है, जिसका ऑर्डर किया हुआ था किसी ने। तो बोलता है ये एक्स्ट्रा शूज़ कोई नहीं बनाता था, मगर बोलता था ये बात सही है, इनकन्विंसिबल मतलब ऐसी बात नहीं है कि वो मतलब जो उनके शूज़ थे वो किसी को फिट नहीं आते। मतलब जिस तरह अगर आप शूज़ बनाने डालते वहाँ पे तो आप अगर बाद में शूज़ लाने जाते तो आपको वो फिट आते, इस तरह शूज़ बनाते थे, फिट एंड फाइन शूज़ वो बनाते थे। जैसा कोई ऑर्डर करे, जिस तरीके से कोई ऑर्डर करे, जिस स्टाइल का कोई ऑर्डर करे, उसी स्टाइल का वो शूज़ बनाते थे। कौन? गैसलर ब्रदर्स। उनकी बात कर रहे हैं गैसलर्स की। Had he bought them to put there? That too seemed inconvincible. बोलता है कि ये जो शूज़ थे विंडो पे, उस पर मुझे बड़ी मतलब होती थी समझने में प्रॉब्लम, क्या उसने वो ख़रीदे थे वहाँ पे लाने के लिए, ये मुझे अभी तक समझ नहीं आया। कौन बोलता है? Narrator. He would never have tolerated in his house leather on which he had not worked himself. बोलता है नरेटर कि जो गैसलर था, मिस्टर गैसलर जो था, वो टॉलरेट होता है बर्दाश्त करना, वो ऐसे लेदर को बर्दाश्त नहीं करता था अपने शॉप पे जिस पे उसने खुद काम ना किया हो। मतलब जिस पे उसने खुद काम किया हो वही लेदर उस पे वहाँ पे रखता था, खुद बनाया हुआ लेदर वहाँ पे रखता था, ना कि किसी के से खरीदा हुआ लेदर शूज़ वहाँ पे रखता, ठीक है, वैसा लेदर नहीं रखता था। वो बिलीव करता था जो मैं खुद बनाऊँ, जो अपने तरीके से बनाऊँ, वो ही अपने शॉप पे रखूँ और वो ही बेचूँ।
Besides they were too beautiful the pairs of pumps so in so inexpressibly slim, the patent leathers with cloth tops making water come into one's mouth. तो बोलता है नरेटर कि वो शूज़ जो थे, मैं यहाँ पे कॉमा पे इसलिए रुका आपको अच्छी तरह समझाऊं लाइन टू लाइन। बोलता है नरेटर कि उसके अलावा जो है वो शूज़ जो है बहुत ब्यूटीफुल थे, स्लिम टाइप के थे, इनएक्सप्रेसिबल मतलब एक्सप्रेस ही नहीं कर सकता जितने वो स्लिम थे, बहुत अच्छे स्लिम थे। और लेदर जो थे वो अच्छे टॉप के लेदर थे, और बंदे को, बंदा जब शूज़ देखता उनको जो है मुंह से पानी आ जाता था। The tall brown riding boots into marvellous sooty glow, as if thou knew they had been worn a hundred years. तो यहाँ पे बोलता है नरेटर कि वो शूज़ जो होते थे वो ब्लैक होते थे जैसे, और मार्वलस मतलब शानदार होते थे। ब्लैक और सूट, सूट मतलब होता है कालक, जिस तरह कालक होती है उस तरह ब्लैक होते थे वो, और बहुत ही शानदार होते थे। और वहाँ पे उसने रखे होते थे, कहाँ पे, विंडो पे। Those pairs could only have been made by one who saw before him the sole of boot. So truly were the prototypes incarnating the very spirit of all footgear. इसका मतलब है कि जो वहाँ पे शूज़ होते थे वो ऑर्डर्ड थे, मतलब मैंने पहले ही बोला वो कोई ऑर्डर करता उसी के शूज़ वहाँ पे बना के वो रखता था, एक्स्ट्रा नहीं बनाता था। बोलता है कि वहाँ पे जो शूज़ थे वो किसी ने पहले ऑर्डर किए थे, और जो भी ऑर्डर करता वो उसको बोलता, वो मतलब गेस्ट अगर कोई शूज़ ऑर्डर करवाता वहाँ पे, वो जाता उसके शॉप पे, गेस्लर के शॉप पे, वो वहाँ पे सोल चेक करता, जो शूज़ की सोल होती है ना नीचे, तो उसकी सोल चेक करता, सारे सोल्स देखता कौन सी सोल उसने अपने शूज़ को लगानी है, वही गेस्लर को बोलता और गेस्लर वही सोल उसको लगा के देता था। ठीक है, वही मतलब बोलता है sole of boots truly were prototypes, और वो पुराने किस्म, प्रोटोटाइप होता है पुराने किस्म के, पुराने ज़माने के मतलब टाइप के थे वो, मतलब उनके जो है सोल। इनकारनेटिंग द इनकारनेटिंग, इनकारनेट होता है सजाना, वो जो है इस तरह सजाता था उन शूज़ को, the very separate all foot gear, जैसे और बाकी फुट गियर होते हैं इसी तरीके से वो सजाता था उन सोल को उन शूज़ पे। कौन? Gessler. These thoughts, of course, came to me later, though even when I was promoted to him at the age of perhaps 14, some inkling haunted me of the dignity of himself and brother. तो यहाँ पे नरेटर बोलता है कि ये थॉट्स मुझे बाद में आए जब मैं उसके पास गया, और जब मैं 14 साल का था मैं उसके पास गया और उसके ब्रदर के साथ मिला, उसके साथ मिला, तो फिर मुझे उसके बारे में पता चला। किसके बारे में?
गेस्लर के बारे में। पहले तो उसका पापा शूज़ लेता था नरेटर का, उस नरेटर का अब्बू जो है उसके पास शूज़ लेता था। अब वो जो है उसको जानता है क्योंकि 14 साल का जब पहुंचा था नरेटर तो वो उसके पास जाता था। Far to, uh, far to make boots, such boots as he made seemed to me then and still seems to me mysterious and wonderful. बोलता है कि डिग्निटी, आपको पता क्या डिग्निटी मतलब इज्जत। तो बोलता है नरेटर कि जो शूज़ वो बनाता था वो इस तरह के शूज़ बनाता था, वो मुझे लगते थे कि वो क्या है, सीम मतलब लगना, वो मुझे लगते थे मिस्टीरियस, राजदार शूज़, वंडरफुल, बहुत ही शानदार शूज़, बहुत ही अच्छे शूज़, दिलकश शूज़ वो बनाता था। कौन बनाता था? गेस्लर्स ब्रदर, मतलब गेस्लर, मिस्टर गेस्लर जो है वो इस तरह के शूज़ बनाते थे। ठीक, बनाता था या बनाते थे, हम यहाँ पे समझा रहे हैं तो यहाँ पे ज़रूरत नहीं है फॉर्मेलिटीज़ की, ठीक है। मैं आपको समझा रहा हूँ ताकि आपको समझ आए। ये पैराग्राफ जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपको इसमें से रेफरेंस टू द कंटेक्स्ट भी आ सकता है। और इसका पार्ट, नेक्स्ट पार्ट आप ज़रूर देखना। नेक्स्ट पार्ट जो है हम इसको डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इसके सारे पार्ट्स देखना, एक एक लाइन मैं पढ़ाऊंगा, एक एक लाइन समझाऊंगा, ठीक है। और आपको लाइन टू लाइन ही समझना है ताकि आपको एग्जाम में प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि आपको बीच में से जैसे ये लाइन पूछ लेंगे और बोलेंगे write down the reference to the context of this paragraph, तो आपको पता होना चाहिए ये पैराग्राफ किस लेसन में आया है और क्या बोलता है, उसको एक्सप्लेन करना आना चाहिए। आप एक्सप्लेन तभी करेंगे जब आपने लाइन टू लाइन पढ़ा होगा। तो इसलिए मैं लाइन टू लाइन पढ़ाता हूँ कि आपको समझ आए और आपको एग्जाम में कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके सारे पार्ट्स देखना और 11th class का पूरे Literaturepart मैंने कवर करना है। ये फोर्थ लेसन है, इसके बाद सारे लेसन मैं इस पर कवर करूंगा और पूरे वीडियोस को आराम से देखिए। एग्जाम से पहले पहले ही आपका लेसन, आपका जो है पूरा कंप्लीट हो जाएगा, पूरा मतलब Literaturepart कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्लोज करते हैं। नेक्स्ट पार्ट ज़रूर देखना, वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आ-, आज के बाद जो वीडियोस हैं वो आपके लिए ही हैं, सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, आप कोई सजेशन हो, कुछ भी पूछना हो कमेंट बॉक्स में लिखिए। Thank you.